नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, आज के वीडियो का टॉपिक आप सभी को जो है डीएलएड के रिजल्ट को लेकर के, जो सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट है या डीएलएड के समस्त रिजल्टों के बारे में आपको मैं बताने वाला हूं। निश्चित तौर पे कल जो है ट्वीट ट्विटर कैंपेन का आयोजन किया गया था। निश्चित तौर पे ट्विटर कैंपेन के आयोजन की हम सफलता ही इसे कह सकते हैं कि कल कम से कम ऑफिशियली तो हमें कुछ न कुछ पता चल गया कि कहीं ना कहीं लेट क्यों हो रहा है। रिजल्ट को लेट होने का कारण क्या था, कल जो है ऑफिशियली पीएनपी के पीएनपी ने अपने वेबसाइट पर इसे डाला और लोगों को बताया। ठीक है, यह जो है विद्यालयों को एक आ, मतलब कि पत्र दिया गया है कि आप सभी लोग यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर देखिए 27 मार्च 2023 को यह पत्र विद्यालय को भेजा गया है। समस्त डाइट कॉलेजों को भेजा गया है कि वो अपने प्राइवेट कॉलेजों से कार्य करवा लें। इसमें लिखा गया है कि प्रायः यह देखा जा रहा है कि विगत कई सेमेस्टर परीक्षाओं के आंतरिक मूल्यांकन अंक पूरित स्वीकृत किए जाने हेतु दिए गए निर्देशों का पालन न करते हुए ससमय कार्रवाई पूर्ण नहीं की जाती है। इससे प्रतीत होता है कि संबंधित जनपदों के प्राचार्य डाइट द्वारा सम, निर्धारित समय के भीतर अपेक्षित कार्रवाई पूर्ण कराए जाने का अनुश्रवण नहीं किया गया है और संस्थानों द्वारा जानबूझकर भी इस प्रकार का कृत्य किया गया है, जिसके कारण डीएलएड परीक्षा दिसंबर 2022, आपकी परीक्षा दिसंबर में हुई थी, दिसंबर 2022 परीक्षा फल घोषित किए जाने में विलंब की स्थिति उत्पन्न हुई है। तो उक्त स्थिति कदापि उचित नहीं है, अतः भविष्य में इसका भविष्य में इसका विशेष ध्यान रखा जाए, अन्यथा उक्त लापरवाही की पुनः पुनरावृत्ति पाए जाने पर संबंधित संस्थान या डाइट के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी। प्रशिक्षुओं के हितों के दृष्टिगत रखते हुए कार्यालय के पत्र दिनांक ग्यारह एक दो हज़ार तेईस डीएलएड बीटीसी परीक्षा दिसंबर 2022 के आंतरिक मूल्यांकन के अंक पूरित किए जाने हेतु निर्धारित तिथियों में निम्नवत वृद्धि की जाती है। पहले यह जो है 29 तारीख तक इन लोगों को बताया गया था, अब जो है इन्हें जो है बताया ऑनलाइन पूरित आंतरिक मूल्यांकन अंक एवं पीडीएफ अपलोड किए जाने के उपरांत संबंधित शिक्षा एवं प्रशिक्षण आवेदन पत्र की स्वीकृति यह जो है 29-30 तारीख तक केवल दिया गया है। ठीक है, 29-30 तारीख तक, 29-30 तारीख तक, अर्थात आप समझ सकते हैं कि 29-30 तारीख पोर्टल खोल करके लोगों को यह बताया गया है कि 29-30 तारीख तक सब जितने भी विद्यालय अपने आंतरिक मूल्यांकन का पीडीएफ वगैरह नहीं भेजे वो भेज दें। और देखिए, देख लीजिए, आप देख सकते हैं कि डीएलएड के रिजल्ट को लेट होने का कारण क्या है। मित्रों, लेट होने का केवल और केवल यही मात्र एक कारण है कि चीज़ें समय के साथ पीएनपी, मैंने बताया ना कि बहुत बहुत दिन से वो तैयार थी रिजल्ट देने के लिए। कुछ लोग अब इसे कहेंगे कि ये गलत न्यूज़ है या इस, इस तरीके के गलत न्यूज़ नहीं है, असलियत है ये। ठीक है, असलियत है क्योंकि यह जो है पीएनपी सचिव जी के माध्यम से ये पत्र जो है विद्यालय को प्रेषित किया गया है। तो आप समझ सकते हैं कब आपका रिजल्ट जो है, आपका रिजल्ट जो मैंने बताया है 10 दिन मैंने बताया है ना, कल के वीडियो में मैंने 10 दिन बताया था, तो निश्चित तौर पे जैसे ही वहाँ पे जो है प्रैक्टिकल के नंबर जाते हैं तुरंत काफ़ी तो अपलोड हो चुके हैं, ठीक है, कुछ ही विद्यालयों के बचे हुए हैं। तो ऐसा तो है नहीं कि विद्यालय वाइज रिजल्ट नहीं निकालना है, बराबर से डाइट वाइज रिजल्ट निकालना है, बराबर से निकालना है, तो सबके पहुंच जाते हैं तभी जाकर के रिजल्ट देते हैं। तो, तो उनतीस तीस तक सबके पहुंच जाएंगे, दो तीन दिन लगेगा, उसके बाद रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। इसके बारे में टेंशन ले लीजिए। मैं इस तरीके से आपसे ये कह सकता हूं कि कहीं ना कहीं हम लोगों ने जो ट्विटर कैंपेन का आयोजन किया, शायद वह सफल रहा हो, शायद वह न सफल रहा हो। अपने मन से लोगों ने मतलब कि ये पत्र वगैरह आया है, मुझे इससे मतलब नहीं है, लेकिन मैं और आप मिल करके अपनी बातों को सकारात्मक लेंगे कि हमारी जो आ, मतलब कि प्रयास रहा वो सफल रहा। आपके सामने सचिव जी के माध्यम से चीज़ें सकारात्मक निकल करके आई, या यूँ बताया गया कि आपका रिजल्ट क्यों लेट हो रहा है, ठीक है। चलिए इस वीडियो में यही जानकारी देनी थी कि आपका रिजल्ट अब कब तक आ सकता है और आपके रिजल्ट लेट होने का कारण क्या था। आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। न हो मायूस न घबराए इस अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।